दोस्तों, यदि आपने भी एक्सिस बैंक में कोई एसआईपी ले रखा है और आपको अपने एसआईपी से कुछ पैसे विड्रा करना है तो इसे आप घर बैठे बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। चाहे आपने एसआईपी ऑफलाइन कराया हो या फिर ऑनलाइन किया हो, किसी भी तरीके से किया हो, आप अपने एसआईपी से कुछ पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। तो इसे कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल में axis mobile application को ओपन कर लेंगे और इसमें फिंगरप्रिंट या फिर लॉगिन पिन के जरिए लॉगिन हो जाएंगे। तो देखिए, मैं यहाँ पर axis mobile एप्लीकेशन में लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ नीचे में चार पांच ऑप्शन है, जिनमें से ये जो सबसे कोने वाला है मोर, इस मोर पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर कई ऑप्शन खुल गए हैं, जिनमें से यहाँ दिया है इन्वेस्टमेंट। इसी इन्वेस्टमेंट में हमारा एसआईपी होता है। तो चलिए हम इस इन्वेस्टमेंट में क्लिक करते हैं। तो देखिए, ये है म्यूचुअल फंड, उसके नीचे में हमारा एसआईपी दिया है। हमने अपने इस एसआईपी में बत्तीस हज़ार नौ सौ सत्तासी रुपया बारह पैसा लगाया है और अभी इसका करंट वैल्यू है चौंतीस हज़ार एक सौ तिरालीस रुपया तीस पैसा। अब ये प्रॉफिट में चल रहा है साढ़े तीन परसेंट का। म्यूचुअल फंड के जस्ट बगल में एक एरो दिया है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारे एसआईपी का और भी डिटेल आ चुका है, current value, investment value, returns. दरअसल यहाँ जो एसआईपी का अमाउंट हो रहा है, मेरे एक एसआईपी का नहीं है, मेरे पास दो एसआईपी हैं। ये जो अमाउंट है ये दोनों ही एसआईपी का है। तो दोनों एसआईपी को अलग-अलग देखने के लिए यहाँ पर एक एरो बना है, इस एरो पे हम क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे दोनों एसआईपी का पूरा डिटेल खुल गया है। ये जो मेरा पहला वाला एसआईपी है, इसी से मुझे पैसे redeem करना है। यदि मैं चाहूँ तो इन दोनों से ही पैसे redeem कर सकता हूँ, लेकिन मुझे ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं इस पहले वाले एसआईपी से पैसे redeem कर लेता हूँ। यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए हैं, invest more, switch and stop, और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है redeem. हमें पैसे redeem करना है, इसलिए हम इस redeem पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक नया पेज खुल गया है। अब यहाँ पे हमें चुनना है चूज योर रिस्क प्रॉफिट। तो इनमें से आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इस ग्रोथ को सेलेक्ट करके उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ दिया है चूज योर विड्रा टाइप, नीचे में दो ऑप्शन दिया है, वन टाइम, दूसरा है सिस्टमेटिक विड्रॉ। इनमें से आप किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इस वन टाइम को ही कर देता हूँ। फिर से यहाँ पर दो ऑप्शन खुल गए हैं। यदि आप अपने एसआईपी से कुछ पैसे ही निकालना चाहते हैं तो आपको इस पहले वाले को सेलेक्ट करना है, यानी पार्शियल को। यदि आप अपने एसआईपी से पूरा पैसा निकालना चाहते हैं तो फुल को सेलेक्ट करना है। यहाँ नीचे में इसका टर्म्स एंड कंडीशन है, इसमें चेक मार्क करके प्रोसीड पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पर रीजन पूछ रहा है कि हम अपने एसआईपी से पैसे क्यों redeem करना चाहते हैं, तो आप कुछ भी दे सकते हैं। मैं इस तीसरे वाले को सेलेक्ट कर लेता हूँ, I need funds for personal use, यानी मुझे अपने पर्सनल काम के लिए कुछ पैसों की ज़रूरत है, इसलिए मैं इस तीसरे वाले को सिलेक्ट करके प्रोसीड पे क्लिक कर दूंगा। तो हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर तथा ईमेल आईडी पे दोनों पे एक एक ओटीपी जाएगा। तो दोनों में से कोई भी एक ओटीपी लेकर यहाँ इंटर ओटीपी में डाल देना है। ओटीपी डालकर सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा आ गया success, your transaction is successful and your redemption request has been submitted. और यहाँ नीचे में एक रेफरेंस नंबर मिल चुका है और यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया है कि हमारा ये जो रिडेम्पशन है तीन से चार वर्किंग डे में कंप्लीट होगा। उसके बाद ही हमारे एसआईपी का पैसा हमारे अकाउंट में क्रेडिट होगा। ऐसा नहीं है कि आपने रिक्वेस्ट कर दिया और तुरंत पैसा आपके खाते में आ जाएगा, ऐसा नहीं है। लगभग तीन से चार दिन पाँच दिन का टाइम लगता है। हालांकि यहाँ पे केवल तीन से चार दिन दिया है, लेकिन कभी-कभी सात दिन तक लग जाता है। तो इस तरीके से आप लोग भी एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए अपने एसआईपी के पैसे को redeem करके अपने खाते में मंगा सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और नॉलेज वाली video में। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।